तो जब मैं मई महीने में अपने गूगल स्पॉन्सर्ड वीडियो बनाने में बिजी था, तीन बड़े इवेंट्स हुए इंडियन स्पेस इंडस्ट्री में जो मैं कवर नहीं कर पाया। ठीक है, फिर दुरुस्त है दे रहा है। इस वीडियो में हम तीन चीजों की बात करेंगे। दो होंगे सैटेलाइट थ्रस्टर्स और एक होगा एक बड़ा रॉकेट इंजन Skyroot की तरफ से। तो स्टार्ट करते हैं manastu के साथ, यानी हमारा फर्स्ट टाइम फर्स्ट टाइम मैं manastu के बारे में इस, इस चैनल पे बात कर रहा हूँ। तो manastu एक स्पेस स्टार्टअप है जो आईआईटी बॉम्बे में इंक्यूबेटेड है। वो मेनली जो है इन स्पेस प्रोपल्शन पे काम करती है, यानी सैटेलाइट बेस्ड प्रोपल्शन वगैरह। और उनका मेन मतलब यूएसपी है ग्रीन प्रोपल्शन। देखो, हम इस केस में जो थ्रस्टर्स की बात कर रहे हैं वो सैटेलाइट के ऊपर जाने वाले हैं, रॉकेट के ऊपर नहीं। तो हजार के जी, पाँच सौ के जी, उससे कम वाले साइज के सैटेलाइट्स इंपॉर्टेंट है, राइट। जब आप सैटेलाइट डिप्लॉय करो, अगर आपको लॉन्ग लाइफ वगैरह चाहिए, ऑर्बिट मेंटेन करना है, तो आपको इंजन्स लगेंगे जो ऑर्बिट को मेंटेन कर पाए या चेंज कर पाए, अगर आप स्पाई सैटेलाइट वगैरह हो तो। काफी तरह के थ्रस्टर्स होते हैं, इलेक्ट्रिक थ्रस्टर्स, केमिकल थ्रस्टर्स वगैरह वगैरह। इस केस में manastu के केस में हम बात करेंगे केमिकल थ्रस्टर्स के बारे में, और स्पेसिफिकली मोनोप्रोपेलेंट थ्रस्टर्स। अब इस नाम से ही कुछ लोगों को समझ में आ गया, मोनो मतलब एक, एक ही प्रोपेलेंट, यानी एक ही फ्यूल यूज होगा। कुछ केसेस में बाई प्रॉप करके होता है, मतलब दो फ्यूल मिलके आग वगैरह लगती है वगैरह। फिर इस केस में मोनोप्रोपेलेंट। इस केस में क्या होता है, एक साइड से फ्यूल, फ्यूल आता है, बीच में एक कैटलिस्ट होगा। मतलब कैटलिस्ट मतलब ऐसी चीज जो आपका रिएक्शन स्पीड बढ़ाए। अब उसे करने के काफी सारे तरीके हैं, वो सरफेस एरिया वगैरह बढ़ा के वगैरह। इस केस में जब वो फ्यूल कैटलिस्ट से मिलेगा, वो डीकम्पोज होगा और बहुत बड़ा, मतलब एक high energy kind of reaction में काफी सारा गैस और जो एग्जॉस्ट प्रोडक्ट्स है वो रिलीज होंगे, ये बहुत गर्म होगा। तो ऐसे काम करते हैं मोनोप्रॉप थ्रस्टर्स। ये manastu ने जो टेस्ट किया है वो एक वन न्यूटन थ्रस्ट प्रोड्यूस करने वाला थ्रस्टर है, आपके स्क्रीन के ऊपर है। अब मैंने ग्रीन प्रोपेलेंट बोला, राइट। अब देखो, कॉमनली इंडस्ट्री में सैटेलाइट्स को भरने के लिए भी हाइड्रोजन इस्तेमाल होता है। अब हाइड्रोजन का प्रॉब्लम ये है कि वो बहुत सब poisonous carcinogenic kind of fuel है। और आपने देखा होगा रिसेंट इवेंट जो जीसेट लॉन्च हुआ आर्यन स्पेस ने, आपने देखा होगा वो फ्यूल भरते हुए वो सब सूट्स वगैरह डाल के फ्यूल भर रहे सैटेलाइट में, वो इसलिए क्योंकि ये चीज बहुत डेंजरस है लूजली हैंडल करने के लिए। तो इस केस में जब वो ग्रीन कहते हैं, वो इसकी हैंडलिंग को रिफर कर रहे हैं कि वो ज्यादा इजी हैंडल करने और ऐसा कम पॉइजनस है इस केस में। इस केस में वो हाइड्रोजन पेरोक्साइड की बात कर रहे हैं, यानी एच टू ओ टू। अब इंटरेस्टिंग चीज ये है कि हाइड्रोजन पेरोक्साइड जो है H two O two by nature वो करीब छह महीने या दो सौ दिन के अंदर अंदर डिकम्पोज होने स्टार्ट करता है, मतलब ब्रेकडाउन होने स्टार्ट करता है और फिर वो अनयूजेबल होने जाएगा। इनफैक्ट अगर आप रशिया का सोयूज देखो तो उनका जो कैप्सूल है जो इंसानों को लेकर जाता है स्पेस स्टेशन, उसका एक हार्ड लिमिट है कि उसे दो सौ दिन में वापस आना ही है, क्योंकि उसका जो हाइड्रोजन है वो डिकम्पोज हो जाएगा। पर ये चीज manastu के केस में अप्लाई नहीं होती। जब मैंने तुषार यानी उनकी जो सीईओ से पूछा था लाइफ के बारे में, तो उन्होंने कहा फाइव ईयर्स। ये इसलिए क्योंकि ये प्योर एच टू ओ टू नहीं इस्तेमाल कर रहे, ये हाइड्रोजन पेरोक्साइड बेस्ड कोई और मिक्सचर यूज कर रहे हैं जो इनका प्रोप्राइटरी है। तो एच टू ओ टू में उन्होंने और सारी चीज़ें डाली है जिसकी वजह से उसका लाइफ बढ़ गया है एंड प्रॉबेबली परफॉर्मेंस भी बट मेरे पास एग्जैक्ट नंबर्स नहीं है। तो वो तो सीक्रेट है जो एग्जैक्टली ऐड किया है, पर हाँ ये काफ़ी फैसिनेटिंग है कि इनके केस में वो करीब फाइव ईयर्स के लाइफ रखता है। आपको इन, आपको इनकी सैटेलाइट की जो मतलब इनकी जो वेबसाइट है विजिट करना चाहिए। काफ़ी कूल है, इनके दूसरे प्रोडक्ट्स भी आपको दिखेंगे यहाँ पे, छोटे प्रोपल्शन मॉड्यूल जो है सैटेलाइट के लिए। और उससे ये भी क्लियर हो जाएगा कि वो इससे बड़े थ्रस्टर्स पे भी काम कर रहे हैं, जैसे टेन न्यूटन ट्वेंटी टू न्यूटन और रिसेंटली उन्होंने Twitter पे उनका थ्री हंड्रेड न्यूटन थ्रस्टर दिखाया जो बहुत बड़े सैटेलाइट्स के लिए है। तो हाँ ज़रूर Twitter पे उन्हें फॉलो करो और अपडेट्स मिलने के लिए। इसके बाद आते हैं Bellatrix के ऊपर, जो अगर आप चैनल के ओल्ड फॉलोअर हो तो आपको बताइए Bellatrix Aerospace के बारे में। Bellatrix ने भी एक वन न्यूटन थ्रस्टर अनाउंस किया। अब उनका जो फ्यूल है वो कंप्लीटली डिफरेंट है, वो काफ़ी सीक्रेट है। और ये थीम है Bellatrix की मतलब Bellatrix का देखो अगर आप तो वो मोस्टली स्टेल्थ मोड में ही ऑपरेट करते हैं। उनका जो मैंने एक वीडियो बनाया था इलेक्ट्रिक थ्रस्टर के ऊपर, उनके ही Bellatrix के ही, वो खुद एक्चुअली ऑपरेशनल था काफ़ी साल पहले बट ओनली रिसेंटली उन्होंने पब्लिक किया। सेम इस थ्रस्टर का भी है कि ये एटलीस्ट दो तीन साल पहले ही ऑपरेशनल था, पर अनाउंस अभी किया और रोहन जो सीईओ है वो बोल रहे थे कि वो इसके ऊपर एटलीस्ट नाइन इयर्स से काम कर रहे हैं। अभी पब्लिकली तो हमें यही पता है कि इस प्रोपेलेंट की जो डेंसिटी है वो हाइड्रोजन से ज़्यादा है। मतलब अगर आप अगर सेम कंटेनर लो, अब ज़्यादा इनका प्रोपेलेंट स्टोर करते हो उस कंटेनर में। और ये इनका जो प्रोपेलेंट है वो स्पेसिफिकली डीप स्पेस मिशन को भी ऑप्टिमाइज्ड ह्यूमन स्पेस मिशन को भी तो इसका जो लाइफ स्पैन है वो फाइव ईयर्स से ज़्यादा टेन ईयर्स के आसपास है। तो बहुत स्टेबल प्रोपेलेंट है लॉन्ग टर्म में। ये भी बड़े थ्रस्टर्स के ऊपर काम कर रहा है, काम हो गया होगा। तो आगे बढ़ते हैं Skyroot के ऊपर। मुझे पता है सबको जानना है कब लॉन्च होगा ये Skyroot का विक्रम वन रॉकेट, पर मैं वहाँ आऊँगा, रुको। Skyroot ने टेस्ट किया अपना कलाम हंड्रेड हंड्रेड इस केस में थ्रस्ट को रिप्रेजेंट करते हैं, यानी हंड्रेड किलो न्यूटन या टेन टन्स। तो इन्होंने एक फुल कंपोजिट वाला केस, जो मोटर केस है, जो जिसके अंदर ये सॉलिड फ्यूल डाला है, उस मोटर केस के साथ नोजल के साथ टेस्ट किया। अब ये जो है स्पेसिफिकली ये थर्ड स्टेज है विक्रम वन रॉकेट का, और ये उसका इस पूरे चीज को स्टैटिक फायर कहते हैं। तो ये क्वालिफाई करता है। अब ये फ्यूचर में इसका रेप्लिकास बना सकते हैं बिना वापस बार बार टेस्ट किए, क्योंकि ये सॉलिड फ्यूल है, राइट, एक बार जल गया तो खत्म, दिवाली के रॉकेट की तरह। तो अगर आप उनके वेबसाइट को विजिट करो अभी, आपको दिखेगा नई डिजाइन आ गए उनके विक्रम वन, विक्रम टू और विक्रम थ्री रॉकेट्स के। तो विक्रम वन थोड़ा अलग लग रहा है, उसकी जो फोर्थ स्टेज के जो बाहर थ्रस्टर्स थे वो भी शायद अंदर चले गए, और उनका अभी नया लोगो भी है। तो जो लोग कंप्लेन कर रहे थे, मैंने जब वीडियो बनाया था दो तीन या चार साल तीन साल से पहले शायद, उसमें सब लोग कंप्लेन कर रहे थे कि Skyroot का लोगो स्पेसएक्स की तरह दिखता है, ये लो भाई चेंज हो गया, खुश रहो। तो लॉन्च कब? अभी देखो मेरे हिसाब से और तीन स्टैटिक फायर्स होने चाहिए, उसके बाद ही हम एग्जैक्ट लॉन्च डेट एक्सपेक्ट कर सकते हैं। तब तक हमें बस एस्टिमेट्स मिलेंगे, एस्टिमेट्स मिलेंगे। तो कौन से तीन टेस्ट? ये तो हो गया कलाम हंड्रेड जो थर्ड स्टेज था, करेक्ट। अभी नेक्स्ट हमें एक्सपेक्ट करना चाहिए कलाम टू फिफ्टी का स्टैटिक फायर जो है उसका सेकेंड स्टेज, तो वो ज्यादा बड़ा सॉलिड रॉकेट मोटर है। और उसके बाद हमें एक्सपेक्ट करना चाहिए कलाम वन थाउजेंड जो बहुत ज़्यादा पावरफुल फ़र्स्ट स्टेज और बहुत लंबा मोटर है, उसका स्टैटिक फायर और शायद हमें ये पब्लिकली ना मिले, पर फोर्थ स्टेज के सब इंजन इंटीग्रेटेड एक स्टैटिक फायर और may be fairing separation test वगैरह वो सब देखने मिला तो। ये सब हमें जब देखने मिलेगा पब्लिक होपफुली पब्लिकली तब जाके हम कॉन्फिडेंटली एक डेट एक्सपेक्ट कर सकते हैं skyroot से। तब तक हमें गेस्टिमेट्स मिलते रहेंगे नो डाउट पर जब तक ये इवेंट्स नहीं होते स्पेशली सेकेंड स्टेज और फ़र्स्ट स्टेज का स्टैटिक फायर ये ये तो बहुत छोटा लग रहा है मोटर उसके इसमें लंबे मोटर्स होंगे सेम डायमीटर तब तक हमें मतलब हम ज़्यादा कुछ एक्सपेक्ट नहीं कर सकते लॉन्च डेट के कॉन्क्रीट में मतलब कॉन्क्रीट लॉन्च डेट नहीं। तो बस यही था, हो सके तो आपको फाइनेंशियली सपोर्ट करना चैनल को तो ज्वाइन बटन दबा के मेंबर बन जाओ या यूपीआई है तो बाई मी कॉफ़ी पे जाके मेंबर बन जाओ। ज्ञान की गरीबी सबसे, ज्ञान की गरीबी सबसे बड़ी, जय हिंद, जय Bharat। Special thanks to Manoharan Kartikeya Deval Vutla Chaitanya Jayam Sharma Rohit Suvarna Narayan Prasad Vikram Verma Amit Nambiar Abhishek Srivastava Tanmay Deshpande Nishant Kumar Vishal Barot Pallav Ranade hydrating Chris Nair Krupal Patel Rajat Deshpande और हिमांशु शंकर। Thank you.